तो आप देख सकते हैं किस तरीके से बहुत जबरता सड़क हाथसा हुआ है। पड़े हैं बहुत जबर्दस सड़क हादसा हर्याना के करनाल में सुबा सुबा हो जाता है बताय जारे है कि कार को बच्चे चला रहे हैं और आप देख सकते हैं दूर तक जो है कार के पार से वो बिखरे पड़े हैं करनाल के रामनगर के पास ये हादसा हुआ है और पुलिस तो बड़ा हादसा भी हो सकता था फिलाल गाडियों को ही अक्षर तिकरस्त हुई है और फिलाल आप देख सकते हैं पूरी की पूरी जो गाड़ी है वो बिलकुल टूट गई है पर खचे इस गाड़ी के जरूर उड़ चुके हैं बहुत बड़ा हादसा हुआ था कांच के पूरी तरह से टूट चुका है ओटो आप देख सकते हैं किस तरीका से वहाँ चड़ गया है और गाड़ी के अंदर आप देख सकते हैं किस तरीके से कांच के टुकडे यहां पर बिखरे पड़े हैं बहुत ही जबर्दस हादसा हुआ था यह कार बहुत ही ते जरफतार से इतनी कंट्रोल नहीं हुआ और उसके बाद किस तरीके से ओटो को उड़ा देती है और सामने आप देख सकते हैं ये एक रेडी यहां पर लगी हुई थी काउंटर था यहां पर और किस तरीके से इन दोनों को भी उड़ा दिये जाता है बहुत ही जबरतस सड़क हादसा हुआ है हर्याना के करनाल में और आप देख सकते हैं गाड़ी के पर खचे यहां पर जुरूर उड़ उड़ चुके हैं जिहां गाड़ी के पर खचे आप देख सकते हैं किस तरीके से उड़ चुके हैं किस तरीके से करनाल की बालवी की बस्ती यही तस्वीरे जहां पर आये हादसा हुआ और कार के जो आप देख सकते हैं कांच के टुकडे बिखरे पड़े हैं गनिमत रहती है कि किसी को चोटनी लगी कोई घाय नहीं हुआ और फिलाल आप देख सकते हैं यह ओटो है यह भी यहां पर चर जाता है कांटर यहां पर लगा हुआ था उसे भी कहीं न कहीं तोड़ दिया गया परिवार है जो कांटर पर समान बेचकर अपनी रोजी रोटी कमा रहा था और किस तरीके चाप देख सकते हैं दूर तक काच के टुकडे भी यहाँ पर बिखरे पड़े हैं बहुत ही जवर्दस हादसा हुआ है करनाल में गाड़ी के पर खचे आप देख सकते हैं किस तरीके से उड़ चुके हैं बहुत ही जवर्दस हादसा हुआ था और फिलाल गाड की बाल में की बस्ती की तस्वीरे जहां पर आप देख सकते हैं बहुत ही जबर्दस हादसा हुआ है किस तरीके से जुस्मान अब आप देख सकते हैं यहां पर बिखरा पड़ा है बहुत ही जबर्दस हादसा परिवार के लोग फिलाल थाने में गए हैं वहां पर जहां चल र में होता है